नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्टेडिया एक्विकेटिन स्वागते इस वक्त की महत्वपुन खबर आपके लिए राजस्तान लोगडाउन को लेकर महत्वपुन अपडेट हैं बहुत सारे विद्यारतियों को लोगडाउन को लेकर और गुस्सा आ रहा है बेरोजगारों क और जो आम आदमें उसको भी गुसा है कि लोगडाउन नहीं चाहिए हमें परन्तु दोस्तों बहुत जरूरी है कि आपकी जिंदगी बचाना भी जरूरी है साथ में आपको रोजगार देना भी जरूरी है परन्तु इस बार लोगडाउन में बहुत सारी चीज़े जो है ब कबर है दोस्तों क्या ये कबर मुक्य मंत्री ने अधिकारियों को दिये सक्त गाई लाइन बनाने के निर्देश चार मई से अगले 15 दिनों तक प्रदेश में लागू रहेगी सक्त पाबंदिया देखेगा ये 14 बिंदू कौन-कौन से इन पर संसोधन होगा देखेगा सुत्र के माने तो नई गाई लाइन में 14 बिंदू जो है निम्न- प्रकार है जो विकेंड करपिऊ के दोरान दूद और सबजी की दुखाने को चोड़ कर सब कुछ बंद किया जाएगा यानिकि सनिवार और अभिवार को सब कुछ बंद रहेगा केवल सब्जी दूद को छोड़ कर इसके लावा पूर्णतया जो है मंडियों को बंद किया जाएगा यानिकि किसानों के लिए भी दरवाजे क्या कर दिये जाएंगे क्लोज कर दिये जाएंगे तो मंडिया बंद रहेगी साथ में पेट्रोल पंप सब्ता में केवल दो दिन खुलेंगे केवल पेट्रोल पंप दो दिन खुलेंगे वो भी कितने बज़े से कितने बज़े तक सूबा छे बज़े से आठ बज़े तक इसके लावा पेट्रोल बंप नहीं कुलेगा यानि की दो गंटे आपको पेट्रोल बर्वाना है तो बर्वा लीजेगा अन्यतावे से पेट्रोल बंप की जरुरत नहीं पड़ेगे आपको जहां तक जरुरत है क्यूंकि आपको आना जाना बंद कर दिया गया है आपको पूरी जानकारी बताऊंगा 6-8 बजे तक केवल आपका पेट्रोल बम खुला रहेगा केवल सब्ता में दो दिनन की 5 दिन पेट्रोल पंप बंद रहेगा अगला खबर है आपके लिए चार नमबर का टोपिक एक जीले से दूसरे जीले में नीजी परिवन के साथ अब नीजी बसे भी बंद अब जो है एक जीले से दूसरे जीले में परिवन के साथ साथ अब नीजी जो बसे प्राइवेट बसे है अब उन्हें भी बंद कर दिया जाएगा महत्तोपून खबर है उसके लबन यहाँ पर खबर है दोस्तों रोडवेज बसे बंद होगी या नहीं यह निने मुख्यमंत्री करेंगे अभी यह निने नहीं वो पा रहा है कि रोडवेज बसों को बंद किया जाए या छोड़ दिया जाए बतलब इसे मार दिया जाए या बचा दिया जाए यह वाला डायलोग हो गया यह तो वेलकल तो रोडवेज बसों को बंद किया जाए या नहीं किया जाए इस पर निने मानने स्री मुख्यमंत्रीसों गोलोजी करेंगे रासन की दुकाने सिर्फ गली मोले वो कोलोनियों में ही खुलेगी मुक्खे बाजार में नहीं खुलेगी यानि कि जो बाजार है मेन मारकेट है आपका तो मेन मारकेट में दुकाने बंद कर दी जाएगी पूर्ण तया केवल आपके आज पास गर के आजपास दुकाने हैं तो वो एक दो दुकाने खुलेगी दोस्तों उसके बिले भी गाई लाइन जारी की जाएगी यह है अपडेट रेश्टोरेंट से अब होम डिलेवरी पर भी पाबंदी होगी यानि कि आब रेश्टोरेंट के दुवरा महत्वपून अपडेट इसके लवा और जानते हैं आपके लिए क्या है महत्वपून अपडेट कुछ आउस्यक बिंदू और देख लेते हैं आपके लिए क्या है जरूरी देखिएगा आउस्यक शेवाँ से जुड़े सरकारी कारे लिए जो अभी 50% स्टाप के साथ खुल र रहा है अब केवल 15% जो है स्टाप को बुलाया जाएगा यानि कि आपके RSMS भी दोस्तों RSMS भी जेई की एकजाम होना इंपोसीबल है बहुत सारे विद्यारतियों को टैंसन है तो मैं बता देता हूं यह बिल्कुल अगली कबरे नीजी कारेले पूर्ण से पूर्ण रूप से बंद रहेंगे यानि कि प्राइवेट जितने भी कारेले वोगे रहा है वह बिल्कुल एक दम सटिकता के साथ बंद रहेंगे बिल्कुल उपर नहीं होंगे और देखो अब दारू भी नहीं मिलेगा दोस्तों बड़ी अपडेट अब जो है दारू नहीं मिलेगा सराब नहीं मिलेगा दुकाने नहीं खुलेगी ठीक है ये महत्तोपूर्ण जानकारी आपके लिए जरूरी है एदि आपको कोई भी चीज रखनी है तो अभी रख लीजेगा ये सरा आप तो बंद होने वाला है दो चार बोतल रखनी है किसी को तो रख सकता है मेडिकल एमरजेंसी के अलावा कोई भी वेक्ति बार गुमता है यानि कि किसी को मेडिकल एमरजेंसी है वही बार गुम सकता है अन्यता कोई भी बिना आउस्यक मिले तो एक जार रुपे का जग अब दस जार रुपे का चालान होगा कितने रुपे का एक चार रुपे का चालान नहीं होगा आप दोस्तों अब 10,000 जार रुपे का चालान होगा पंद्रा दिन के लिए उसके वाहन को सीज कर दिया जाए यानि कि आप मोरसाइकल लेके निकलते हो तो मोरसाइकल को पंद्रा दिन तक बंद कर दिया जाएगा साथ में आप होरविलर लेके निकलते हो होरविलर को बंद कर दिया जाएगा बिना उसे बिलकुल भी नहीं निकल सकते बिना मास्क पाए जाने पर 500 की जग़ 5,000 का चालान बनेगा यानि कि अभी 500 रुपे का चालान बनता है बिना मास्क आप पाए जाते हो तो परन्तु आगे आने वाले जो 4 महीशे 4 महीशे 5,000 रुपे का चालान बनेगा साधी विवाब में भी बड़ा बदलाओ अब सिर्फ 21 वेक्ती ही अनुमत अन्यवेवता 50,000 का चालान होगा यानि कि 21 वेक्ती से ज़्यादा अब जो है लोग पाए जाते हैं तो 50,000 का चालान होगा 25,000 में भी लोग जो है सुदर नहीं रहे हैं इसी को देखते हुए 50,000 किये गए हैं वेक्ती हो की संक्या 50 से घटा कर 21 कर दी गई है अगली यहाँ पर क्या है मामला देखिएगा बेंकों फाइनेंस कंपनी बीमा कंपनी में 30% स्टाप के इस्तान पर 30% स्टाप होगा के साथ 2 बजे तक कारे होगे यानि कि केवल 2 बजे तक आप जो है बेंक फाइनेंस कंपनी बीमा कंपनी खुले रहेंगे और नहां पर अपडेट है गाई लाइन के बाकी बिंदू पूरू की बाती ये थावत रहेंगे तो ये महत्तोपूर अपडेट थी आप लोगों को ये जो है जानकारी प्रसंद आई होगी प्रसंद आई है तो इस वीडियो को आप जादा से जादा से शेर करें आप तक और भी कोई जानकारी होगी तो हम जरूर पहुचाएंगे आप बने रहेगा हमारे चैनल स्टेडी आईक्यो केडमी के शाथ दोस्तों बहुत सारे बच्चों को मैं फिर से बता रहा हूँ लोकडाउन से क्या है परेशानी है तो वह बच्चे परेशान है वो बोल रहे हैं कि सर आप लोकडाउन लोकडाउन की खबरे क्यों दिखा रहे हो दोस्तों अभी कोई और न्यूज होगे रहा तो है नहीं आपकी वेकेंस उसे अभी जो न्यूज है मैं वह इह बता रहा हूँ तो दोस्तों बिलकुल ये जानकरी मिशले बता रहा हूँ क्योंकि आपको कहीं गाऊं उगbles में जाना है या पर गाऊंसे सर में आना है आपको कहीं प्लायन करना है तो आप पहले ही कर लें तैयार ही कर लें तो इसी के लिए मैं आपको ये जानकरी बता रहा हूं दन्यवाद सभी दोस्तों स्वस्त रही है से प्रही है घर पे मास्कों गिरा बार निकले तो लगा करें निकलना है ये बिल्कुल आपको काम करना है धन्यवाद जैहिन जैवारत मित्रो